जहीं दोस्तों आफ सभी का स्वागत है आपके अपने यूटी चैनल एज जेटी पे दोस्तों अभी हम लेकर आगे इंडेन नेवी एम्मार और एसे सार के लिए दोस्तों जीक्की की कोश्चन इससे पहले भी हमने प्रिभेस एर के कोश्चन करवाए थे पिछले गलास में औ लिए आपके एकजाम में इस तरह कोश्चन आप लोगो देखने को मिल जाएंगे टोटल पंदर्र कोश्चन नेव्मार और एसे सार का अगर इग्जाम के वे तैयारह करें तो आप लोग्देख सकती हो अचे ने ओर सा इस doctor क किसी भी और एंसर का इंसर आप्ट को मेंड्न क सबसे पहला सवाल है यहां पर जवाहर सुरंग जो है किस राज में मैं option नहीं पढ़ूंगा सीधा हम एंसर आप लोग बताऊंगा जिससे कि आप लोग का टाइम ज्यादा बचेगा ठीक है राइट आंसर हो जाएगा option नमर पी जमुकस्मीर जवाहर सुरंग जो है वो जमुकस्मीर राज में आप लोग याद रखेगा बहुत बहतरीन सवाल है अगला question क्यों बटते हैं अगला question है कि भारत में नोट जारी करने की परणाली कौन सी परणाली अपनाई जाती है ठीक है किसी भी देश की परधान मंत्री बनने वाली पहली महिला कौन थी ठीक है राइट आंसर हो जागा दोस्तो ओफसन नमबर D हो जाएगा सिरी माबो भंडार नाइके जो कि सिरलंका की थी ठीक है आप लोग याद रखेगा जो कि पहली परधान मंत्री बनी थी अगला कोश्चन के और बढ़ते हैं चार नमबर सवाल देखेगा क्या कहा रहा है चार नमबर सवाल है कि भारत का पहला पंडुब्बी संग्राले कहां अस्थापित किया गया था आपके पास यहाँ पर चार ओफसन है इसका जुराइट अंसर हो जाएगा दोस्तों ओफसन नमबर सी हो जाएगा विसाखा पत्नम ठीक है भारत में जो मतलब पहला पंडुब्बी संग्राले जो अस्थापित किया गया था वो विसाखा पत्नम में किया गया था अगला कोशन के और बढ़ते हैं अगला कोशन है कि कौन से देश का एक अंतर जल्य सुरंग द्वारा जुरे हुए इसका जुराइट अंसर हो जाएगा दोस्तों option number हो जाएगा D हो जाएगा France और England हो जाएगा France और England देश एक अंतर जल्य सुरंग द्वारा जूरे हुए ये दोनों देश ठीक है तो आप लोग याद रखना अगले question कर बढ़ते है 6 number आपके सामने question कि विस्व के सबसे गहरी खाई Mariana खाई कहां इस्तित है ठीक है इसका जो right answer होगा दोस्तो option number D हो जाएगा परसांत महासागर हो जाएगा विस्व के सबसे गहरी खाई Mariana खाई जो है वो परसांत महासागर मिस्तित है आप लोग को बता दे हमारे second channel पे भी continue class चला है Navy MR SSR के लिए तो आप लोग अभी तक कलास नहीं देखे उस second channel पे continue तिन चार कलास आने ठीक है तो जाओ लिंक आप लोग को description box मिलेगा जाके आप लोग कलास जरूर देखेगा अगला सवाल क्यों बठते हैं अगला सवाल यहाँ पर बोलने कि गुप्त काल के चांदी के सिक्क्यों को क्या कहते थे राइट आंसर हो जाएगा option number B रूपयक गुप्त काल के चांदी के सिक्क्यों क्या बोलते थे रूपयक बोलते थे आप लोग याद रखेगा अगला सवाल है सरीर में आईरन के कमी से क्या होता है option number B दोस्तों हो जाएगा right answer अरक्तता इसको एनेमिया भी बोलते हैं मतल़ सरीर में iron की कमी से कौन से भीमारी भी होती है उसी को अरक्तता भी बोलते हैं option आप लोग के जो हो उस पे ठीक आप लोग लगा दीजेगा अगला question क्यों बरते हैं अगला question 9 number है निम्लिक्त में से कौन सा विसालतम अस्थल चर वन प्रानी है ठीक है right answer हो जाएगा अफिर की हाथी अफिर की हाथी जो है सबसे विसालतम अस्थल चर वन प्रानी है आप लोग याद रखना अगला question क्यों बढ़ते हैं 10 number बहुत important सवाल ठीक है खुजराहों मंदिरों का निर्मान जो है किस ने किया था right answer हो जाएगा चंदेल राजपूत ठीक है खुजराहों मंदिर का जो निर्मान किया था वो चंदेल राजपूतों ने किया था अगला question है भगमान बुध्ध ने प्रान कहां त्यागे थे राइट आंसर हो जाएगा option number C कुछी नगर में भगमान बुध्ध जो है अपना प्रान जो त्यागे थे वो कुछी नगर में त्यागे थे आप लोग याद रखेगा अगला सवाल की और बढ़ते है राज सभा का कारिकाल होता है right answer हो जाएगा दोस्तो option number B हो जाएगा 6 वर्स राज सभा का जो कारिकाल होता है वो 6 वर्स होता है तो आप लोग याद रखेगा बहुत ही जादा important सवाल है अगले question की और बढ़ेंगे और अगला question यहाँ पर है भारत का सबसे प्रसीद लैगून जील जो है वो कौन है right answer हो जाएगा दोस्तो option number A चिलका जील हो जाएगा अगर पूछा जाएगा कि सबसे बढ़ा लैगून जील कौन है तो वो भी चिलका जील है आप लोग याद रखेगा अगले question की और बढ़ेंगे 14 नंबर सवाल को देखेंगे 14 नंबर सवाल बोला है भारत का सबसे बढ़ा वानेजिक के वैंक है right answer हो जाएगा option number B हो जाएगा भारती ए स्टेट वैंक जो है सबसे बढ़ा वानेजिक के वैंक है आप लोग याद रखना अगले सवाल की और बढ़ेंगे 15 नंबर सवाल 15 नंबर सवाल बोला है भारत का समीधान किस तीथी को सुविकार किया गया था right answer हो जाएगा 26 नंबरी 149 को ठीक है तो यहाँ पर हो जाएगा sorry 26 नवंबर 149 हो जाएगा इसी तरह के question तो आप लोग याद करना हो सकते तो ऐसे question आपकी एक्जाम में देखने को मिल जाए और मैं जल्द से जल्द हो सकता तो science के भी question करवा दूँगा important math के भी question करवाऊंगा बाके बागे बाद आप लोग को तीन से चार दिन में 500 प्रिवियस यर के question आप लोगो मिल जाएंगे जीके के होंगे और प्लस में उसमें science के होंगे उसके लिए कुछ पैसे आपको pay करने परेंगे ठीक है और वो बहुत जादे question जोंगे उसमें आपको exam में देखने को मिलेंगे same to same वैसा है तो अगर आप लोग लेना चाहते हो तो मैं एक detail वीडियो बनाऊंगा उसपे 3-4 दिन बाद 5 September या 6 September तक फिर आप लोग ले सकते हो ठीक है बाके बाद इस वीडियो को जितना हो सकते हो उतना share करो बहुत सारे class यूप टूपे परे फिर ही वह भी आप लोग देख सकते हो बहुत जादा benefit आपको exam में मिलेगा बाके हम मिलते एक और न्यू वीडियो में न्यू कलास के साथ अच्छे अपडेट के साथ तब तक आप लोग इस वीडियो को सेयर करते हैं और टेलगाम को ज़रूर जोइन किजेगा उसका वी लिंक में आप डिस्क्रिप्सन बॉक्स में दे रखा हूं तब तक के लिए ज